हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मैं विक्की आप सबका स्वागत करता हूं लिटरेचर प्लेनर पे। आज हम अपना एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है वॉइस। तो ये वॉइस होता क्या है, ये यूज़ कैसा होता है और इसको इंग्लिश में हम यूज़ कैसे करते हैं, आइए हम जानते हैं इस वीडियो में। तो देखिए, वॉइस दो टाइप्स के होते हैं, एक एक्टिव वॉइस और एक पैसिव वॉइस। और जो एक्टिव वॉइस को पैसिव वॉइस में चेंज करने को ही क्या बोला जाता है, ट्रांसफॉर्मेशन बोला जाता है। और आपको जो एग्जामिनेशन है आपको ऐसे भी दे सकता है कि एक सेंटेंस दे देगा, उसको ब्रैकेट में लिख देगा ट्रांसफॉर्म द वॉइस. आपको ये नहीं बोलेगा कि इसको पैसिव वॉइस में चेंज करिए, सिर्फ ब्रैकेट में ये भी लिख सकता है ट्रांसफॉर्म द वॉइस. तो आपको समझ जाना चाहिए कि अगर एक्टिव वॉइस है तो उसको पैसिव वॉइस में चेंज करना है और पैसिव वॉइस है तो उसको एक्टिव वॉइस में चेंज करना है। तो पहले जानते हैं ये एक्टिव वॉइस होता क्या है। एक्टिव वॉइस में, और ये, ये भी बात याद रखेंगे, जो एक्टिव और पैसिव वॉइस जो भी ट्रांसफॉर्म होता है ये किनका होता है, वर्ब का। किनका होता है, वर्ब का। तो देखेंगे एक्टिव वॉइस में जो भी काम किया जाएगा वह किसके द्वारा किया जाएगा, सब्जेक्ट के द्वारा किया जाएगा। लेकिन पैसिव वॉइस में कोई काम किसके द्वारा किया जाएगा, मतलब एक्टिव वॉइस में कोई काम सब्जेक्ट करता है, लेकिन पैसिव वॉइस में वो काम किसी के द्वारा कराया जाता है, ठीक है ना। तो फिर से देखेंगे कि पैसिव वॉइस में कोई भी काम अगर हो रहा हो तो सब्जेक्ट ना करके उसको किसी के द्वारा कराया जाएगा, इसी को हम क्या बोलते हैं, पैसिव वॉइस बोलते हैं। जैसे रामा किल्ड द लायन, ठीक है ना। तो इसमें देखेंगे कि राम ने शेर को मार दिया, तो इसमें काम कौन कर रहा है, राम कर रहा है। राम क्या हुआ, सब्जेक्ट है। किसने शेर को मार दिया, राम ने। तो राम क्या हो गया, एक सब्जेक्ट हो गया, ठीक है ना। अब देखेंगे the lion was killed by Ram. अब ये लायन जो है, शेर जो है, ये मारा गया किसके द्वारा, तो इसमें सब्जेक्ट वो काम करता है, इसमें जो काम कराना होता है उसको किसी के द्वारा कराया जाता है, ठीक है ना। इसी को हम क्या कहते हैं, एक्टिव वॉइस से पैसिव वॉइस में चेंज करना, इसी को हम बोलते हैं ट्रांसफॉर्मेशन।
तो इसके पहले हम जानें कि एक्टिव वॉइस को पैसिव वॉइस में कैसे बदलते हैं, हम देख लेते हैं इसका रूल नंबर वन कि इसके कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं। इसमें छोटी-छोटी रिक्वायरमेंट्स हैं, वो क्या है वो हमें जान लेने चाहिए। जैसे हमें सब्जेक्ट आना चाहिए, मतलब सब्जेक्ट को फाइंड आउट करना आना चाहिए। दूसरी बात, वर्ब तो हम फाइंड आउट कर ही लेते हैं, और ऑब्जेक्ट को हमें फाइंड आउट करना आना चाहिए। दूसरी बात है कि ये जो वॉइस है पैसिव वॉइस, मतलब एक्टिव वॉइस से पैसिव वॉइस सिर्फ ट्रांजिटिव वर्ब, ट्रांजिटिव वर्ब्स को ही हम पैसिव वॉइस में चेंज कर सकते हैं। उसका एक कारण है क्योंकि ट्रांजिटिव वर्ब्स ही ऐसी वर्ब्स होती हैं जो अपने साथ में क्या लेकर आती हैं, ऑब्जेक्ट लेके आती हैं, और ऑब्जेक्ट का पैसिव वॉइस बनाते समय बहुत ही अहम भूमिका रहती है। जब तक ऑब्जेक्ट नहीं होगा हम बिल्कुल बदल नहीं सकते हैं पैसिव वॉइस में, ठीक है ना। तो इसको ट्रांजिटिव वर्ब निकालने के लिए मैं एक ट्रिक बताना चाहूंगा, क्या, किसे और किसको। आप सेंटेंस में क्या, किसे और किसको जब लगाएंगे तब आपको ऑब्जेक्ट पता चल जाएगा। मतलब जैसे लिखा हुआ है I gave a pen to you, I gave a pen to you, मैंने तुम्हें एक कलम दिया। तो मैंने किसको एक कलम दिया, किसको लगाया मैंने, मैंने एक कलम किसको दिया, तो यू हमारा क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्ट हो जाएगा। मैंने क्या दिया, मैंने तुम्हें क्या दिया, तो ये भी हमारा क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्ट वन, ऑब्जेक्ट टू। तो क्या, किसे और किसको लगाकर हम ट्रांजिटिव वर्ब्स फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है ना। अच्छा, एक बात और हमें ध्यान में रखना है हमेशा कि वर्ब हमेशा ही वर्ब की थर्ड फॉर्म में या यूं कहें पास्ट पार्टिसिपल में यूज, पास्ट पार्टिसिपल में यूज होगी। जब भी हम पैसिव वॉइस में चेंज करेंगे, जब भी पैसिव वॉइस में हम ट्रांसफॉर्म करेंगे, हमें वर्ब को वर्ब की थर्ड फॉर्म में या पास्ट पार्टिसिपल में ही रखना है, चाहे वो प्रेजेंट का हो, पास्ट का हो या फ्यूचर का हो। जब भी हमें पैसिव वॉइस में बदल, बदल, बदलना हो तब हम वर्ब को थर्ड फॉर्म में ही रखते हैं।
और अगर हमें सब्जेक्ट फाइंड आउट करना हो तो हम क्या लगाएँगे? हु। हु लगा देंगे तो हमें सब्जेक्ट मिल जाएगा। क्यों, कैसे देखते हैं कि who gave a pen to you, who gave a pen to you, किसने तुमको एक कलम दिया। तो हमारा आंसर आता है निकल के हु, जब हम लगाएँगे तो हमारा आंसर निकल के आता है आई, और आई ही हमारा क्या हो जाएगा? सब्जेक्ट। तो जब हमें सब्जेक्ट फाइंड आउट करना होगा तब हम हु लगाएँगे, ऑब्जेक्ट फाइंड आउट करना होगा तो क्या, किसे और किसको लगाएँगे हम। तो वॉइस चेंज करने से पहले हम ये जान लेते हैं कि जो वॉइस है किन किन टेंसेस का वॉइस बदलेगा, क्योंकि टोटल मिला के बारह टेंसेस हैं, तीन टेंस के चार चार टाइप्स। तो कुछ टेंस उसमें ऐसे भी हैं जिनका पैसिव वॉइस नहीं होता है, जिनको हम पैसिव वॉइस में नहीं बदल सकते हैं। आइए हम जानते हैं। जितने भी टेंस आपको व्हाइट बोर्ड पे दिखाई दे रहे हैं, present indefinite, present continuous, present perfect, present indefinite tense, past indefinite tense, past continuous और past perfect tense, future indefinite और फ्यूचर परफेक्ट टेंस, इन्हीं आठ टेंसेज का पैसिव वॉइस चेंज होता है। तो वॉइस में बदलने के पहले हम इस स्ट्रक्चर को ध्यान से रखेंगे कि subject plus verb plus object. हम ध्यान से देखेंगे कि जब भी हम पैसिव वॉइस चेंज करेंगे, ऑब्जेक्ट को इसका सब्जेक्ट, मतलब ऑब्जेक्ट का प्लेस जो है वो बदल जाता है, रिप्लेस कर देते हैं किससे? सब्जेक्ट से। उसके बाद में वर्ब हमेशा थर्ड फॉर्म की आएगी। ये एक स्ट्रक्चर है, कैसे क्या आएगा ये इसमें दिया गया है, लेकिन पहले यहां देखेंगे। उसके बाद बाई, फिर एजेंट, मतलब इसका सब्जेक्ट। यहां हम इसके सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के प्लेस को जो है वो बदल देते हैं। ऑब्जेक्ट को हम सब्जेक्ट के स्थान पर ले आएंगे और ऑब्जेक्ट के स्थान पर चला जाएगा हमारा सब्जेक्ट, ठीक है, plus by adding by. Okay, चलिए देखते हैं कि अगर हमारा टेंस, अगर हमारा जो सेंटेंस हमें मिलेगा ट्रांसफॉर्म करने के लिए वो अगर प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में है, तब हम सब्जेक्ट लिखने के बाद, मतलब उसी का ऑब्जेक्ट लिखने के बाद इज एम आर लगाएंगे। उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म में लगा के हम बाय लिख के उसका एजेंट लिख देंगे।
ठीक है, यही काम प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में करेंगे। सबसे पहले उसका हम ऑब्जेक्ट लिखेंगे, फिर is am are plus being लगाकर, is am are plus being लगाकर वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाएंगे, फिर बाय लगाकर हम उसका एजेंट लिख देंगे। ठीक है ना। यही काम हम प्रेजेंट परफेक्ट में करते हैं। सब्जेक्ट लिखने के बाद, सब्जेक्ट लिखने के बाद हैज या हैव लिखते हैं, उसके बाद बीन जोड़ के वर्ब की थर्ड फॉर्म हम लगा देते हैं। ठीक है ना। पास्ट इंडेफिनिट में भी वही काम हम करते हैं। ऑब्जेक्ट लिखने के बाद, मतलब उसका ऑब्जेक्ट लिखने के बाद वाज या वर लगाते हैं, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म में लगाने के बाद बाय प्लस एजेंट जोड़ देते हैं। ये एजेंट मैं बार-बार रिपीट कर रहा हूं, ये सब्जेक्ट ही है। ठीक है ना। चलिए पास्ट कॉन्टिन्यूअस में भी वही काम करते हैं। ऑब्जेक्ट लिखने के बाद वाज या वर प्लस बीइंग लगाते हैं, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म में, वर्ब की थर्ड फॉर्म में फिर बाय लगाकर हम वहां पे क्या लिख देते हैं, एजेंट जोड़ देते हैं। यही काम हम करेंगे पास्ट परफेक्ट टेंस में। पास्ट परफेक्ट में क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट लिखने के बाद हैड बीन लगाएंगे, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस बाय लिख के हम क्या लिख देंगे, उसका एजेंट। ठीक है ना। यही काम हम फ्यूचर इंडेफिनिट में करेंगे। फ्यूचर इंडेफिनिट में ऑब्जेक्ट लिखने के बाद will plus shall plus be plus verb की थर्ड फॉर्म लगा के हम बाय लिख के उसका एजेंट हम जोड़ देते हैं। ठीक है ना। फ्यूचर परफेक्ट टेंस में भी यही काम होता है। विल या शैल के बाद have been लगने के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म में जब बाय लिख के हम क्या जोड़ देंगे, एजेंट जोड़ देंगे। अब देखिए इसमें वो जो चार टेंस हैं जिनका पैसिव वॉइस नहीं बनता, वो क्यों नहीं बनता देखते हैं। प्रेजेंट इंडेफिनिट का बना, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का बना, प्रेजेंट परफेक्ट का बना, अब प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस का क्यों नहीं बनेगा? देखिए प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस का इसलिए नहीं बनता है क्योंकि प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस का की जो हेल्पिंग वर्ब है वो ऑलरेडी यूज हो चुकी है। देखिए प्रेजेंट परफेक्ट, प्रेजेंट परफेक्ट में ही प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस की हेल्पिंग वर्ब यूज हो चुकी है, इसीलिए हम प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस की पैसिव वॉइस हम नहीं बना सकते। अगर उसको हम बनाएं भी तो हम कौन सी हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे, उसकी हेल्पिंग वर्ब, उसकी जो अपनी हेल्पिंग वर्ब है वो तो यूज हो चुकी है। नेक्स्ट देखते हैं पास्ट परफेक्ट टेंस और पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस। तो पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस की है की पैसिव वॉइस नहीं बदली जाती है, क्यों? क्योंकि उसकी जो हेल्पिंग वर्ब है वो ऑलरेडी यूज हो चुकी है।
इसीलिए हम पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस की हेल्पिंग हम पैसिव वॉइस हम नहीं बनाते हैं। यही काम होता है फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस के साथ। और क्यों होता है? क्योंकि फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस की हेल्पिंग वर्ब ऑलरेडी यूज हो चुकी है। क्यों? क्यों? विल शैल के बाद में क्या आया है? वी। तो वही चीज फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस में आती है, subject will shall plus be plus verb की आईएनजी फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, तो उसकी हेल्पिंग वर्ब ऑलरेडी यूज हो चुकी है। यही काम फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस के बारे में हुआ है। उसकी हेल्पिंग वर्ब किसने ले लिया है? Will shall plus have been ने। किसने ले लिया है? फ्यूचर परफेक्ट टेंस ने। तो जितने भी नियम हमने पढ़े, आइए अब हम उसको अप्लाई करते हैं कुछ एग्जाम्पल्स पर। लिखा हुआ है कि Hari teaches Mohan, Hari teaches Mohan. तो कोई भी सेंटेंस सॉल्व करने से पहले, ट्रांसफॉर्म करने से पहले पैसिव वॉइस में हम देखेंगे कि वो टेंस किस चीज का टेंस है। दूसरी बात देखेंगे उसकी वर्ब जो दी गई है वो ट्रांजिटिव है कि नहीं। तीसरी बात देखेंगे कि हम सब्जेक्ट पहचान पा रहे हैं कि नहीं। चौथी बात हम ये देखेंगे कि उसका ऑब्जेक्ट हमें पहचान में आ रहा है कि नहीं। आपको अगर इतनी चीजें पता है तब आप आराम से सेंटेंस को सॉल्व कर सकते हैं। जैसे हरी टीचेस मोहन, तो हु टीचेस मोहन, तो Hari, Hari is a subject. तो हमें जाहिर सी बात है कि इसके प्लेसमेंट को हम बदलेंगे, इसके प्लेस को हम क्या करेंगे, बदलेंगे। किससे बदलेंगे? मोहन से बदलेंगे। अब हरी टीचेस हुम, किसको? हरी किसको पढ़ाता है? मोहन को पढ़ाता है, ठीक है ना। तो मोहन को हम क्या बना लेंगे, इसका ऑब्जेक्ट बना लेंगे। ऑब्जेक्ट तो है ही इसका हम, हाँ, तो हम मोहन लिखते हैं यहाँ पे, मोहन। जबकि ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, इसीलिए हमने बताया था इज एम आर लगा के वर्ब की थर्ड फॉर्म हम यूज करते हैं। तो Mohan is a singular subject, और सिंगुलर सब्जेक्ट साथ हमेशा क्या यूज होता है, इज यूज होता है। वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म क्या लगाते हैं हम, टीच। टीच का थर्ड फॉर्म क्या होता है, टाट। टाट। अब टाट हो चुका। देखिए अब फिर उसके बाद बाई प्लस एजेंट, एजेंट कौन है, हरी। यहाँ पे सब्जेक्ट नहीं है, यहाँ पे क्या है, हरी एजेंट है, ठीक है ना। चलिए, they believe me, they believe me. अब यहाँ पे फिर हम देखेंगे किस टेंस का है, तो बिलीव मी, बिलीव मी ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है। टेंस देखेंगे, वर्ब देखेंगे, सब्जेक्ट देखेंगे और ऑब्जेक्ट देखेंगे, ठीक है। इसका ऑब्जेक्ट ये रहा, अब उसको हम उठा के ला के क्या कर देंगे, हम लिख देंगे मी। अब क्या ये सेंटेंस सही है, क्या ये सही हो रहा है? नहीं। देखिए मी अपने ऑब्जेक्टिव केस में है, क्यों है? क्योंकि ऑब्जेक्ट की जगह पर है, इसलिए ऑब्जेक्टिव केस में है। जब हम मी का सब्जेक्टिव केस लिखेंगे तो मी का सब्जेक्टिव केस सब्जेक्ट की जगह पर लिखेंगे, तो मी का सब्जेक्टिव केस क्या होता है, वो होता है आई, ठीक है ना। हम केस को याद रखेंगे, किस केस में रहेगा ये? सब्जेक्टिव केस में रहेगा। आई, अब आई के साथ में इज एम आर में से एक चीज लगाना है, तो आई के साथ क्या यूज होता है? एम यूज होता है। I am believed, believed by they का ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है? देम। मैंने प्रोनाउन के चैप्टर में ये चीजें पढ़ाई हुई हैं। दे का ऑब्जेक्टिव केस क्या हो जाएगा? देम। नेक्स्ट देखेंगे he praising me. Me already अपने आप में, अब ये देखिए यहाँ पे ऑब्जेक्ट बना हुआ है, इसके हम सब्जेक्ट बनाएंगे, इसको हम सब्जेक्ट बनाएंगे तो क्या बन जाएगा ये? आई। तो he is praising, sorry he is praising. तो अब ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में चला गया। टेंस देखेंगे हम सबसे पहले, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में चला गया। तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में क्या होता है? इज एम आर के बाद में क्या लगता है? बीइंग लगता है। तो आई के साथ क्या लगेगा? Am being praised, P praised, praised by he का ऑब्जेक्टिव केस क्या हो जाएगा? हिम। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, I snake has bitten the child. एक जो सांप है उसने एक बच्चे को काट लिया। देखिए किसने काटा? सांप ने काटा। किसको काटा? बच्चे को काटा। क्या किया? काटा। ठीक है ना। तो हमें तीनों चीजें पता है और हमको यह भी पता है कि किस टेंस में है, क्यों, कैसे पता है? हैज प्लस पास्ट पार्टिसिपल आया है और हैज प्लस पास्ट पार्टिसिपल, पास्ट पार्टिसिपल को हम क्या बोलते हैं? प्रेजेंट परफेक्ट बोलते हैं। ठीक है ना। तो देखते हैं द चाइल्ड, यहां पे हम लिखते हैं द चाइल्ड हैज का क्या हो जाएगा? Has plus been, has been bitten by a snake. ठीक है ना। The cat killed the mouse, the cat killed the mouse. हम देखेंगे कि किस टेंस में है ये, यह पास्ट इंडेफिनिट में है। ये पास्ट इंडेफिनिट में है, तो पास्ट इंडेफिनिट में मैंने बताया था वाज या वर प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। चलिए लिखते हैं। अच्छा, किसने काटा? कैट ने। किसको काटा? सॉरी, किसको मारा? किल्ड। किसने मारा? बिल्ली ने। किसको मारा? चूहे, चूहे को। मतलब ऑब्जेक्ट हमारा हो गया चूहा और सब्जेक्ट हमारी हो गई बिल्ली। तो हम द माउस को क्या बना लेते हैं? सब्जेक्ट बना लेते हैं और द माउस के बाद में लगेगा वॉज, वॉज के बाद में किल्ड ऑलरेडी लगा हुआ है, किल्ड बाय द कैट। तो ये रहे हमारे कुछ एग्जाम्पल्स, जो हमने नियम पढ़े उसको हमने इन, इस एग्जाम्पल पर हमने अप्लाई किया। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए वेट करिए, इंतजार करिए और पढ़ते रहिए।